Hello guys, welcome to my channel. आज हम बनाने वाले हैं Madhya Pradesh Ka Famous Dal Paniya. इसके लिए हम सबसे पहले सफ़ेद मक्के का आटा ले लेंगे, इसमें नमक और शुगर डाल के इसे मिक्स कर लेंगे। दाल पानिया दाल बाफले के कंपैरिजन में थोड़े डिफरेंट होते हैं। देखिए ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें हम दूध और पानी के मिक्सचर से इसका डो बना लेंगे। इसका डो हमें सॉफ्ट ही रखना है। पानी का एक विशेषता ये है कि इसे कंडे में और खाकरे के पत्ते में रखकर सेका जाता है। अगर आप कंडे में नहीं सेकना चाहते हैं, क्योंकि हमेशा हर जगह कंडे अवेलेबल नहीं होते हैं, तो हम इसे ओवन में भी सेक सकते हैं, बट इसे खाकरे के पत्ते के अंदर ही सेका जाता है। देखिए ये अच्छे से डो इसका बन गया है। अब इसे हम शेप देंगे। इसे हमें राउंड नहीं बनाना है, इसे ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा मोटा रखना है। अब इसे खाकरे के पत्ते पर रखकर इसे ओवन में हम 25 से 30 मिनट के लिए सेक लेंगे। जब ये दोनों साइड से अच्छे से सिक जाए और इसका कलर चेंज हो जाए, हम इसे घी में डालेंगे। ये खाने में बहुत ही टेस्टी और थोड़े से स्वीट लगते हैं। अब दाल बनाने के लिए हम तुअर की दाल को भिगोकर बॉईल कर लेंगे। आज हम नो अनियन नो गार्लिक दाल बनाने वाले हैं। एक पैन में ऑयल गरम करेंगे, इसमें घी डालकर इन दोनों को गर्म होने के लिए रख देंगे। जब ये अच्छे से गर्म हो जाए, हम इसमें हींग, राई, कड़ी पत्ता और खड़े मसाले डालेंगे। मैंने खड़े मसाले में काली मिर्च, लौंग, दालचीनी, तेज़पत्ता डाला है। अब इसमें हम ग्रीन चिली और जिंजर डालेंगे और इसे अच्छे से सोते कर लेंगे। दाल में मेन ये होता है कि हम इसे अच्छे से पकाएं। अगर कोई भी मसाला कच्चा रह जाता है तो फिर दाल का टेस्ट उतना अच्छा नहीं आता है। जब ये अच्छे से पक जाए, अब हम इसमें टमाटर डालेंगे और टमाटर को हम तब तक पकाएंगे जब तक कि टमाटर सॉफ्ट नहीं हो जाते। हमें हमेशा इसे सिम पर ही पकने देना है। देखिए हमारे टमाटर एकदम अच्छे से पक गए हैं। अब इसमें हम मसाला डालेंगे, जिसमें लाल मिर्च पाउडर, हल्दी, धनिया पाउडर, नमक डालेंगे। इसमें पानी डालकर इसे हम पकने देंगे जब तक कि हमारा तेल ऊपर नहीं आ जाता।
देखिए, इसमें तेल ऊपर आ गया है। अब इसमें हम डेसिकेटेड कोकोनट, गुड़ और अमचूर डालेंगे। इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब थोड़ा पानी डालकर इसे बॉईल कर लेंगे। आप इसमें गीले नारियल का भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। जब पानी अच्छे से बॉईल हो जाए, हम हमारे तड़के को दाल में डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे और दाल को बॉईल कर लेंगे। ऊपर से इसमें गरम मसाला और धनिया डालेंगे। आप चाहे तो इसमें ऊपर से एक बार और तड़का लगा सकते हैं। हमारी खट्टी मीठी दाल रेडी है। दाल पानी में खट्टी मीठी दाल बहुत टेस्टी लगती है। आप भी इस तरह इसे ट्राई कीजिए, ये सभी को बहुत टेस्टी लगेगी। अब हम प्लेटिंग कर लेते हैं, जिसमें मैंने दाल, जीरा आलू की सब्जी, चटनी, फ्रूट कस्टर्ड, अनियन, मिर्ची और पानी रखे हैं। मैंने दाल बाफले की रेसिपी में जीरा आलू की सब्जी और कढ़ी की रेसिपी बताई है, आप उसे वहाँ से चेक कर सकते हैं। आप इसे एक बार घर में ट्राई ज़रूर कीजिए, ये बहुत ही टेस्टी लगेगी। और आपको ये रेसिपी कैसे लगी इसके लिए मुझे कमेंट करें और ऐसे ही recipes के लिए लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।